નમસ્કાર, સ્વાગત છે આપનું. હું છું સમીર. સુરત શહેરમાં વધુ એક લવ જેહાદનો મામલો સામે આવ્યો અને આ વખતે વિધર્મી યુવકે યુવતીને સોશિયલ મીડિયાના માધ્યમથી પ્રેમજાળમાં ફસાવી હતી, જેમાં યુવકે યુવતીને ભગાડીને બિહાર લઈ ગયો હતો અને ત્યારબાદ યુવકે તેના મામાના ઘરે યુવતી સાથે લગ્ન કર્યા. યુવકે યુવતીનું ધર્મ પરિવર્તન પણ કરાવ્યું અને યુવતીના ભાઈએ સુરત પોલીસમાં ફરિયાદ કરી. પોલીસે બિહાર સુધી તપાસનો ધમધમાટ શરૂ કર્યો અને ટૂંકા ગાળામાં પોલીસે યુવતીને શોધી તેના પરિવાર સુધી પહોંચાડી દીધી. યુવકને પોલીસે જેલના સળિયા પાછળ મોકલી આપ્યો છે. તો Bihar ના વિધર્મી યુવકે યુવતીને ફસાવી હતી પ્રેમ જાળમાં. 2 માસ પહેલા સોશિયલ મીડિયાના માધ્યમથી યુવકે યુવતીને ફસાવી હતી, તેની સાથે વાતચીત કરી હતી. યુવતીને મુક્ત કરાવી છે પોલીસ, પોલીસે અને યુવકની ધરપકડ કરવામાં આવી છે બિહારથી. તો સુરતની પોલીસની ટીમ પહોંચી હતી બિહાર, તેના નામ સરનામાની સાથે તેની શોધખોળ શરૂ કરવામાં આવી હતી અને આખરે તે યુવક પકડાયો છે જે યુવતીને ભગાડી ગયો હતો બિહાર.
कुछ नहीं, रोज बातें होती थी। तो फिर तो दोनों ने सोचा था मतलब शादी तय करने का। फिर वो पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट की मम्मी ने, तो वापस आए फिर।
ये लड़की यहाँ से चार बजे गई थी घर से, ठीक है। तो थोड़े गुस्से में थी इसलिए चली गई थी, तो उसने हमसे कोई कांटेक्ट नहीं किया। फिर मेरे को दूसरे दिन बाद पता चली कि ऐसा ऐसा हुआ है, ठीक है। तो मैंने केस किया, केस किया, फिर वो केस फिर महीना तक चला केस, महीना भर में वहाँ पे धक्के खाया। फिर बाद में वो सामने से आई एक महीने बाद, फिर उन्होंने बोला, तब पता चला कि ये लड़की के साथ गई थी।
તો સુરત લવ જેહાદ મામલે ન્યૂઝ એટીને વધુ તપાસ કરતા યુવક અને યુવતી જે જગ્યા પર લગ્ન કર્યા હતા ત્યાં તપાસ કરવામાં આવી, જેમાં ગામના સરપંચે ન્યૂઝ એટીન સાથે વાત કરતા કહ્યું કે અમને નહોતી ખબર કે યુવકે યુવતીનું ધર્મ પરિવર્તન કરાવ્યું છે. યુવક મહેરબાના શંકરપુરમાં તેના મામાના ઘરે શંકરપુરામાં ગયો હતો, લગ્ન કરીને ગયો હતો અને સમગ્ર મામલામાં 2 માસ પહેલા સોશિયલ મીડિયાના માધ્યમથી યુવકે યુવતીને ફસાવી હતી.
पुलिस आया थाना पर मालूम चला फिर पुलिस से कि Gujarat से कोई लड़का लड़की यहाँ भागा, Gujarat की लड़की। तो सर से मालूम पूरा एड्रेस पता चला। फिर पैंती पंचायत का लड़का उस सूरत में काम करता था, वहाँ से अदर कास्ट की लड़की को लाया। लड़का रहने वाला था फिर पैंती पंचायत दानापुर का, लेकिन शादी ब्याह वो शंकरपुर में कराया।
ये वो मस्जिद है जिसके मौलवी पर यह आरोप लगा है कि एक नाबालिग का निकाह करवा दिया गया, वो भी धर्म परिवर्तन कर। बताया जा रहा है कि वो बच्ची जो थी जिसकी उम्र सोलह वर्ष आठ महीने थी, उसकी शादी यहाँ लाकर करा दी गई। बताया गया कि जो लड़की वो Gujarat की रहने वाली थी और Gujarat में ही उसे 21 वर्षीय एक लड़का जो पिरपैती का रहने वाला था, पिरपैती दानापुर का, उससे प्रेम हो जाता है और इसी जगह पर लाकर उसका निकाह कराया जाता है। और हम उसी तस्वीर को आपको दिखा रहे हैं कि आखिर क्या तस्वीर हुई होगी उस रोज जब उस नाबालिग का धर्म परिवर्तन कराकर यहाँ निकाह करा दिया गया और उस रोज के बाद यहाँ से वो मौलवी भी फरार हो गया है। हालांकि लड़के की गिरफ्तारी Gujarat पुलिस ने कर ली है और लगातार छानबीन कर रही है। हम उस घर तक ले जाएंगे जहां उस लड़के का जो मामा का घर है वो अपने नानी के घर आया था और यहीं लाकर उस लड़की को उसने रखा था। बताया जा रहा है कि लड़की की उम्र सिर्फ 16 साल और 8 महीने थी और यही वो घर था जहां की उसका निकाह किया गया है। अ, सभी ने बताया है, ग्रामीणों ने बताया है कि उस रोज के बाद लगातार जो है लड़की के मामा जो है वो भी यहाँ पर से फरार चल रहे हैं। ये घर है उनका और यहीं पर उन, उनको होना चाहिए था, लेकिन पिछले दो दिनों से हम प्रयास कर रहे हैं कि उनसे बातचीत कर लिया जाए कि आखिर किस तरीके से ये हुआ है। लेकिन अब तक जो शिकायत की गई है वो उस लड़के के खिलाफ की गई है जिसने 21 वर्षीय लड़के ने 16 वर्षीय 8 महीने लड़की को Gujarat से फेसबुक के जरिए प्रेम में फंसाया और उसके बाद वो यहाँ लेकर आया और यहाँ लाकर उसका निकाह धर्म परिवर्तन कराकर निकाह करा दिया गया। बंद कमरे के अंदर रात के अंधेरे में धर्म परिवर्तन कर निकाह कराया गया है, जिस पर पुलिस लगातार छानबीन कर रही है। गौरव झा, न्यूज़ 18, गोड्डा।
તો લવ જેહાદ મામલે News18 Gujarati યુવકના ગામ દાનાપુર પહોંચી, જેમાં ન્યૂઝ એટીન ગુજરાતીને જાણવા મળ્યું કે યુવકની માતાને નહોતી ખબર કે યુવતી ક્યાંની છે અને કઈ જ્ઞાતિની છે. ગામના સરપંચે પણ કેમેરા પર ખોટી વાત કરીને કહ્યું કે યુવકના મા બાપ ગામમાં નથી.
लड़की राजी खुशी से आया तो हमको नहीं बोला कि हम हिंदू है मुसलमान हैं। हमको क्या कि से हम पूछें कि बेटा क्या तुम्हारा राजनीति है, कहे कि हम दोनों राजी खुशी से आए हैं, से हम मुसलमान हैं, हम शादी किएंगे। तो हम बूझे नहीं समझे, हम जाके करा दिया है, बस इतने से बात है।
हम दानापुर में है, पिरपति बाजार भागलपुर जिला के अंतर्गत ये दानापुर जगह आता है और वार्ड नंबर 9 है ये। ये वही घर है, उसी नवी का घर है जो सूरत से एक लड़की को प्रेम के साथ यहाँ लेकर आया था। उनका कहना है कि उन दोनों के बीच प्रेम प्रसंग हुआ था, हालांकि लड़की नाबालिग थी और उसके बाद लड़की का धर्म परिवर्तन कर शादी कर दिया गया था, निकाह कर दिया गया था, जिसके बाद की बवाल शुरू हुआ। सूरत की पुलिस यहाँ आई, इसके बाद यहाँ से गोड्डा के मेहरमा थाना क्षेत्र गई और लगातार छानबीन कर रही है। जब हम यहाँ घर पर आए हैं तो बताया ग्रामीणों द्वारा ये जा रहा है कि पुलिस यहाँ भी छानबीन करने आई थी और पुलिस का कहना ये था कि लड़के द्वारा लड़की का अपहरण कर यहाँ लाया गया है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, अपहरण कर नहीं लाया गया था, इनका ये कहना है। ये वो घर है जिसके अंदर की वो दोनों महीनों तक यहाँ रहे थे। ग्रामीणों ने बताया है ये, इस घर के अंदर और उस घर के अंदर यही घर है उनका। पिताजी, लड़के के जो पिताजी हैं, चांगनन उनका नाम बताया जा रहा है, वो यह चांदगनी नाम है जो कि मजदूरी का काम करते हैं और इसी घर में वो रहते थे। हम आपको दिखा देते हैं तस्वीरें गेट खोलकर कि इसी घर के अंदर महीनों तक वो दोनों जो लड़की थी और लड़के थे, दोनों इसी घर में रहे थे। लड़की राजी खुशी से यहाँ आई थी। हालांकि आज अब मामला तुल पकड़ चुका है तो उनकी माँ का कहना है कि हमारा कोई भी दोष इसमें नहीं है, क्योंकि हमें ये जानकारी ही नहीं थी कि लड़की हिंदू है या मुसलमान। गौरव झा, न्यूज़ 18, गोड्डा।